हेलो सभी को नमस्कार, मैं अरुण सर आप सभी का यूट्यूब चैनल studywith arunsingh में स्वागत करता हूं। मित्रों, आज ctet का जो गणित शिक्षण से आज प्रैक्टिस सेट नंबर आठ स्टार्ट होने जा रहा है, तो सभी लोगों को नमस्कार और एक साथ जुड़िएगा ताकि इस प्रैक्टिस सेट का लगातार ये जो कंटिन्यू चल रहे हैं ये प्रैक्टिस सेट का आपको अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो सके। सभी लोगों को नमस्कार, गुड इवनिंग। सभी लोग फटाफट शेयर कर दीजिएगा ताकि एक साथ सभी लोग जुड़ सकें और इस प्रैक्टिस सेट का लाभ प्राप्त कर सकें। शेयर कर दीजिएगा फटाफट सभी लोग। सभी को नमस्कार, गुड इवनिंग। शेयर कर दीजिएगा मित्रों, फटाफट शेयर करिएगा ताकि एक साथ सभी लोग जुड़ सकें और इस प्रैक्टिस सेट में ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लोग जुड़ें और इसका लाभ प्राप्त कर सकें। और लाइक और शेयर भी करते रहा करें मित्रों, अधिक से अधिक इसको शेयर करें क्योंकि सभी जितने भी ये पाँच जुलाई ctet का एग्ज़ाम देने वाले हैं वो सभी का इस प्रैक्टिस सेट का अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो सके। फटाफट शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी लोग एक साथ जुड़ सकें और जल्द से जल्द यह प्रैक्टिस सेट स्टार्ट किया जा सके। नमस्कार, गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। फटाफट शेयर करिएगा और कॉपी पेन लेके बैठिएगा मित्रों, सभी लोग कॉपी पेन लेके बैठें ताकि आसानी से इनके उत्तर आपको प्राप्त हो सकें और जो भी विशेष पॉइंट हैं उनको आप नोट भी कर सकें। सभी लोग शेयर कर दीजिएगा। आइए फटाफट शेयर कर दीजिएगा। आइए चलते हैं अपने प्रश्न पर, देखते हैं। पहला प्रश्न है, एक ताज़ा मछली को सुखाने पर उसका भार एक बटे तीन रह जाता है। अर्थात जो मछली है उसको सुखाने पर भाग जो है वह घट जाता है, भार कितना, एक बटे तीन रह जाता है। पंद्रह सौ के जी ताज़ी मछली पच्चीस रुपये प्रति के जी के भाव से खरीद कर उसको सुखाकर अस्सी रुपये प्रति के जी के भाव से बेच देती है। इस प्रकार वह कमाती है। अर्थात जो सुनीता है वह ताज़ी मछली खरीदती है और कितनी, पंद्रह सौ के जी खरीदती है। उसे जब खरीदती है ताज़ी मछली उस समय उसका जो रेट होता है वह पच्चीस रुपये प्रति के जी के हिसाब से होता है और जब वह सुखा लेती है तो एक बटे तीन भाग उसका रह जाता है। फिर वह जब सुखाने के बाद में वह अस्सी रुपये प्रति के जी के हिसाब से बेचती है तो वह कितना रुपये कमाती है, उसमें दिया गया फर्स्ट ऑप्शन पैंतीस सौ, सेकंड ऑप्शन पच्चीस सौ, थर्ड ऑप्शन सत्ताईस सौ, फोर्थ ऑप्शन है तीन हज़ार। तो आइए देखते हैं तो सबसे पहले क्या है, तो पंद्रह सौ के जी है, तो जो ताज़ी मछली है उसका रेट पहले निकाल लेते हैं, कितना उसने खर्चा किया है मछली को ख़रीदने में। तो पंद्रह सौ और इंटू पच्चीस, पच्चीस क्योंकि पच्चीस रुपये प्रति के जी के हिसाब से उसने ताज़ी मछली खरीदी थी, तो पच्चीस का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, बारह पच्चीस एकम पच्चीस, दो सैंतीस, अर्थात सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये की वह खरीदती है, सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये की खरीदती है। उसके बाद में वह सुखाती है, तो सुखाने पर एक बटे तीन रह जाती है, तो पंद्रह सौ के जी उसने खरीदी, पंद्रह सौ का सुखाया उसने तो एक बटे तीन भाग रह गया, तो तीन एकम तीन, तीन पच्चे पंद्रह, यानी पाँच सौ, पाँच सौ के जी सुखाने के बाद में मछली बचती है। अब उसे अस्सी रुपये प्रति के जी के हिसाब से बेचती है, तो अस्सी का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो अस्सी तो आठ पंच चालीस, चालीस अर्थात आठ पंच चालीस, चालीस हज़ार, यानी चालीस हज़ार रुपये की वह बेचती है। तो कितना कमाती है, उसने खरीदी थी सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये की और उसने जब बेचा है यानी विक्रय किया है तो चालीस हज़ार पर किया, तो चालीस हज़ार से पैंतीस सैंतीस हज़ार पाँच सौ माइनस कर देंगे, इसमें जो अंतर होगा वही उसकी कमाई होगी। तो आप जानते हैं चालीस हज़ार से माइनस कर दीजिए सैंतीस हज़ार पाँच सौ, तो बचेगा आपका कितना, तो पच्चीस सौ बचेगा, अर्थात कितना, पच्चीस सौ रुपये वह कमाती है। तो option number second is the right answer. Right answer Deep ji, Vivek ji right answer, Neha ji right answer, Priya ji right answer. फटाफट लगाते रहिएगा हमको। तो आइए सेकंड प्रश्न का उत्तर दीजिएगा। सेकंड प्रश्न पे चलते हैं। सेकंड प्रश्न है हमारा, एक बोतल में सात सौ पचास एम एल जूस भरा जाता है, यानी एक बोतल में सात सौ पचास एम एल जूस भरा जाता है। ऐसी छः बोतलों को, यानी सात सौ पचास एम एल वाली जूस वाली छः बोतलों को एक कार्टून में पैक किया जाता है, एक बॉक्स में कह सकते हैं, एक कार्टून में पैक किया जाता है। तो चार सौ पचास लीटर जूस के लिए आवश्यक कार्टून की संख्या, अर्थात एक लीटर बो एक बोतल में सात सौ पचास एम एल आता है। ऐसी बोतलों छः बोतलों को एक कार्टून में, आप जानते हैं पेप्सी की आती है बॉक्स बॉक्स आता है जो पॉलीथीन रैपर से, उसमें छः बोतल होती है, तो छः बोतल एक कार्टून में पैक किया जाता है। तो चार सौ पचास एम एल अगर जूस होगा तो कितने कार्टून में पैक होगा उनकी संख्या। तो फर्स्ट ऑप्शन है हंड्रेड, सेकंड ऑप्शन है सेवेंटी फाइव, थर्ड ऑप्शन है एट्टी और फोर्थ ऑप्शन है नाइन्टी। तो सबसे पहले आप ये निकाल लीजिए कि बोतलों की संख्या कितनी है। संख्या जब पता होगी तभी कार्टून की संख्या में पता कर पाएंगे। तो सात सौ पचास एम एल की छः बोतलें हैं, ठीक है। तो चार सौ इसको पहले एम एल में बदल लेंगे, तो चार सौ पचास लीटर को एम एल में बदलने के लिए वन थाउजेंड का डिवाइड सॉरी मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा पैंतालीस लीटर है। तो एम एल में बदलना है, तो एम एल में बदलने के लिए आपका डिवाइड हो गया, तो ये आपका आ गया इतना, इतने एम एल आ गया है। अब इतने एम एल में टोटल इतने एम एल जूस है आपके पास। अब एक लीटर में तो सात सौ पचास का डिवाइड कर देंगे, इसमें डिवाइड कर देंगे, कट जाएगा, तो आपका आ जाएगा पचहत्तर, छः पंचे तीस, पच्चीस पचहत्तर, आपका आ जाएगा छः सौ, छः सौ आ जाएगा, छः सौ। तो छः सौ बोतल यानी बोतलों की संख्या निकल के आएगी, बोतलों की संख्या छः सौ आ जाएगी, छः सौ बोतल हैं और एक कार्टून में छः आती हैं, तो छः का डिवाइड कर देंगे, इसमें छः का डिवाइड करेंगे तो छः का डिवाइड करने पर छः कम छः, छः दाम यानी हंड्रेड आ जाएगा। तो हंड्रेड कार्टून में पैक होगा, हंड्रेड कार्टून, अर्थात option number first is the right answer. Next question है पाँच, दस और पंद्रह, सॉरी पाँच, दस और पैंतीस के सबसे बड़े सबसे बड़े सार्वगुणज सार्वगुणज और सबसे छोटे सबसे छोटे सार्वगुणज का अंतर है का अंतर है। फर्स्ट ऑप्शन है आपका सेवेंटी फाइव, सेकेंड ऑप्शन है आपका थर्टी, थर्ड ऑप्शन है आपका सिक्सटी फाइव, फोर्थ ऑप्शन है आपका फोर्टी एट। फटाफट लगाइएगा। तो आइए प्रश्न पे, पाँच, दस, पैंतीस के सबसे बड़े सार्वगुणज, मैंने बोला था बड़े दिखे सार्वगुणज दिखे एक साथ, तो बड़े सॉरी सब सबसे बड़े की जगह छोटे है मित्रों, छोटे छोटे सार्वगुणज और सबसे बड़े सार्वगुणज, यहाँ पर बड़े होगा, बड़े सार्वगुणज का अंतर है, तो निकालिएगा। पाँच, दस और पैंतीस के सबसे छोटे सार्वगुणज और सबसे बड़े सार्वगुणज का अंतर है। फर्स्ट ऑप्शन है सेवेंटी फाइव, थर्ड है थर्टी और सेकंड है थर्टी, थर्ड है आपका सिक्सटी फाइव, फोर है आपका फोर्टी एट। फटाफट आंसर दीजिएगा। तो देखते हैं सबसे छोटा दिखे सार्वगुणज दिखे तो छोटा और सार्वगुणज का मतलब होता है एल सी एम, और बड़ा सार्वगुणज दिखे तो इसका मतलब होता है एच सी एफ। तो एल सी एम और एच सी एफ का जो अंतर होगा वही आपका आंसर होगा। तो पाँच, दस, पैंतीस का एल सी एम निकालेंगे। तो एल सी एम निकालने के लिए क्या करेंगे, मैंने बताया था एल सी एम निकालना है, बड़ी संख्या देखें, पैंतीस में डिवाइड अगर सभी का चला जाएगा तो यही एल सी एम होगा, यह नहीं है तो दो गुना करेंगे तो सेवेंटी हो जाएगा, सेवेंटी में चला जाएगा सभी का, तो यही आपका एल सी एम हो जाएगा। फर्स्ट एल सी एम निकल आया। अब सबसे बड़ा अर्थात बड़ा का मतलब एच सी एफ इसका निकालना है, तो पाँच, दस, पैंतीस का जब एच सी एफ निकालेंगे, एच सी एफ निकालने के लिए आपको सबसे छोटी संख्या देखना है, उसका सभी में डिवाइड अगर चला जाता है तो वही एच सी एफ है। पाँच का डिवाइड दस में चला जाएगा, पाँच का डिवाइड पैंतीस में चला जाएगा, तो पाँच ही आपका एच सी एफ जो है वह पाँच है। अब इन दोनों का अंतर निकालना है तो सेवेंटी माइनस फाइव बराबर सिक्सटी फाइव, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। Option number third is the right answer. Next प्रश्न है, पाँच सौ नौ और तीन हजार और तीन हजार अट्ठाईस का योग है। फर्स्ट ऑप्शन है आपका three eight seven, second option है आपका thirty three five three seven, third option है आपका three zero eight seven, fourth option है आपका एट थ्री सेवन। फटाफट लगाइएगा। इसी प्रकार के प्रश्न आते हैं जो बहुत ही इजी होते हैं।
लेकिन इसमें भी लोगों को बहुत कंफ्यूजन हो जाते हैं क्योंकि वह इतनी जल्दी में होते हैं कि उनको समस्याएं क्रिएट हो जाती हैं और ऐसे इतने सरल से जो प्रश्न होते हैं वह भी वहाँ पर मिस्टेक हो जाती है और गलत हो जाते हैं। तो पाँच सौ नौ, तो आपको पाँच सौ तो पाँच सौ नौ और तीन हज़ार अट्ठाईस, तो हज़ार के स्थान पर तीन लिखेंगे और अट्ठाईस है तो केवल अट्ठाईस था ट्वेंटी एट जीरो, तो तीन हज़ार अट्ठाईस का योग कर देंगे, नौ आठ सत्रह सात दो एक तीन पाँच तीन, यानी तीन पाँच तीन सात, तीन पाँच तीन सात। Option number second is the right answer. लगभग सभी लोगों के राइट आंसर हैं। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, नदी में एक नाव की चाल, नदी में एक नाव की चाल बीस किलोमीटर प्रति घंटा, बीस किलोमीटर प्रति घंटा है और एक दूसरी नाव की चाल, एक दूसरी नाव की चाल, एक दूसरी नाव की चाल तेईस किलोमीटर प्रति घंटा है, तेईस किलोमीटर प्रति घंटा है। यह दोनों नाव एक साथ एक साथ एक स्थान से एक स्थान से एक दिशा में एक दिशा में छोड़ी जाती हैं छोड़ी जाती हैं तो साढ़े तीन घंटे बाद साढ़े तीन घंटे बाद इनके बीच की दूरी बीच की दूरी क्या होगी क्या होगी। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट है आपका ten point five kilometre, second है ट्वेंटी किलोमीटर, थर्ड है आपका एट पॉइंट फाइव किलोमीटर और फोर्थ ऑप्शन है आपका twenty eight point three kilometre. लगाएं फटाफट आंसर। बहुत अच्छे प्रश्नों की श्रृंखला आप लोगों के लिए लेकर आते हैं, इसलिए आप लगातार प्रैक्टिस सेट करते रहें। केवल आप प्रैक्टिस सेट इतने सॉल्व कर लेंगे तो उम्मीद है और यह भरोसा भी है कि आपका अच्छा से अच्छा नंबर जो ctet में होंगे वह स्कोर होंगे और आप बेहतर तरीके से आप ctet को क्वालिफाई कर पाएंगे। फिलहाल मैथ में पूर्णतया आपके अच्छे नंबर होंगे। इसके अतिरिक्त भी अन्य सब्जेक्टों के भी प्रैक्टिस सेट चलेंगे। फटाफट लगाइए मित्रों। और एक सूचना है मित्रों, मैं संडे को सुबह ग्यारह बजे, इक्कीस तारीख संडे को सुबह ग्यारह बजे आपके साथ लाइव आने वाले हैं, जिसमें बहुत विशेष प्रकार की चर्चा होने वाली है। तो उस लाइव क्लास में आप सभी लोग इस वीडियो को और इस सूचना को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लोग जुड़ें और वहाँ पर उस लाइव वीडियो में जो विशेष प्रकार की चर्चा होनी है उसका सभी लोग लाभ प्राप्त कर सकें। क्योंकि अधिकांश छात्रों के मन में यह कहीं ना कहीं काफ़ी समस्याएं ये बनी रहती हैं कि जो तैयारी यानी परीक्षा के लिए जो पढ़ाई की जाए वह पढ़ाई कैसे की जाए, कहाँ से की जाए, कब की जाए, कितनी की जाए, तो उन सभी बातों पर विशेष चर्चा होगी उस लाइव क्लास के माध्यम से। तो आप उस लाइव क्लास से अवश्य जुड़ें और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लोगों को जोड़ें ताकि सभी को ये लाभ प्राप्त हो सके। फटाफट आंसर दीजिएगा मित्रों। तो प्रश्न पे आइए। नदी में एक नाव की चाल बीस किलोमीटर प्रति घंटा है और दूसरी नाव की जो चाल है वह तेईस किलोमीटर प्रति घंटा है। ये दोनों नाव एक साथ एक स्थान से एक दिशा में छोड़ी जाती हैं, अर्थात कोई एक ये नाव है और एक ये नाव है, ये दोनों एक दिशा में एक साथ छोड़ी जाती हैं। इनकी जो चाल है वह चाल अलग अलग है। एक है बीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से और दूसरी है आपकी तेईस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से।
तो इन दोनों नाव को एक साथ छोड़ा जाता है तो साढ़े तीन घंटे बाद कितना, साढ़े तीन, साढ़े तीन का मतलब तीन सही एक बटे दो, यानी तीन दूनी छः एक सात बटे दो, यानी सात बटे दो घंटा। इतने घंटा बाद इन दोनों जो नाव के जो बीच की दूरी हो जाएगी, क्योंकि एक की चाल कम है एक की चाल ज़्यादा है, तो बीच की जो दूरी होगी साढ़े तीन घंटे बाद कितनी होगी वह निकालनी है। तो चाल दोनों की दे रखी है, घंट आपका समय दे रखा है, तो चाल और समय दे रखा है, आपको पता है समय दे रखा है आपके पास सात बटे दो घंटा अर्थात साढ़े तीन घंटा, और चाल दे रखी है, ये पहली नाव की चाल है, ये दूसरी नाव की चाल है, दूसरी की चाल है ये। तो चाल आपको पता है फार्मूला होता है चाल बराबर दूरी बटे समय, चाल बराबर दूरी बटे समय। तो आपको दूरी निकालनी है, दूरी निकालनी है तो चाल इंटू समय हो जाएगा, चाल इंटू समय, चाल इंटू समय। चाल कितनी है बीस, पहली निकाल लीजिए, पहली नाव की चाल, पहली नाव की चाल निकालेंगे आप, पहली चाल तो आपकी बीस है, तो चाल लिखिएगा बीस गुणे समय सात बटे दो, दो एकम दो, दो दाम दस, सते सत्तर, यानी पहली जो आपकी जो दूरी निकल के आ रही है, सॉरी पहली दूरी, तो पहली दूरी निकल के आ रही है सत्तर किलोमीटर। दूसरी निकालेंगे तो दूसरी निकाल लीजिए, दूसरी दूरी, तो दूसरी दूरी के लिए आप चाल कितनी है तेईस इंटू समय सात बटे दो, तो आप निकालिएगा तो सात एक इक्कीस, सात दून चौदह पंद्रह सोलह, एक सौ इकसठ पॉइंट और दो अट्ठे सोलह, अस्सी दशमलव पाँच। ये आपकी दूसरी दूरी निकल आई है। दूसरी दूरी यानी दूसरी जो नाव है वह अस्सी दशमलव पाँच किलोमीटर दूरी पे पहुंच गई है और एक सत्तर पे पहुंची है। तो इन दोनों के मध्य के अंतर कितना है, तो अस्सी दशमलव पाँच से सत्तर दशमलव पाँच माइनस कर देंगे, तो माइनस करने पर आपका आंसर आएगा दस दशमलव पाँच। तो आपका यही आंसर होगा, यानी बीच की जो दूरी होगी वह दस दशमलव पाँच किलोमीटर होगी, अर्थात option number first is the right answer. Next प्रश्न है, Vivek ji right answer, Deep ji right answer, आपका नेहा जी राइट आंसर। फटाफट शेयर करते जाइएगा मित्रों, शेयर कर दिया करें, लाइक कर दिया करें।
नेक्स्ट है आपका प्रश्न, बयालीस के गुणनखंडों की संख्या है। बयालीस के गुणनखंडों की संख्या है। फर्स्ट ऑप्शन है आपका सात, सेकंड ऑप्शन है आपका तीन, थर्ड ऑप्शन है आपका नौ, फोर्थ ऑप्शन है आपका आठ। फटाफट लगाइए, बहुत इजी टाइप के प्रश्न आते हैं मित्रों, बस आपको थोड़ा सा ध्यान और धैर्यता रखनी होगी। बयालीस के गुणनखंड निकालनी है तो बयालीस को क्लासीफाइड कर दीजिए, चाहे चाहे गुणनखंड विधि से कर दीजिएगा और चाहे डायरेक्ट ऐसे कर दीजिएगा। इक्कीस दून बयालीस, बयालीस से बिल्कुल ठीक बयालीस, तो आप गुणनखंड कर लीजिएगा किसी भी मेथड से, कई तरीके से कर सकते हैं। बयालीस का गुणनखंड करेंगे, दो दो दूनी चार, दो एकम दो, दो से जाएगा नहीं, तीन सते इक्कीस और सात एकम सात, यानी दो गुणे तीन गुणे सात, तो कितने गुणनखंड है? एक दो तीन, बयालीस के तीन गुणनखंड है। Option number second is the right answer. Next प्रश्न है, दस इकाई प्लस ग्यारह सैकड़ा प्लस बारह इकाई बराबर है, बराबर है। फर्स्ट ऑप्शन है आपका one two one three, second option है आपका one two one two, third option है आपका one two six one two three four, fourth option है आपका टू फाइव थ्री टू। फटाफट लगाइएगा। तो आइए, दस इकाई, दस इकाई का मतलब वही एक ही जो अंक दिया होगा वही है। ग्यारह सैकड़ा, तो ग्यारह ये कहाँ पे लिखा हुआ है? सैकड़ा पे, तो सैकड़ा का मतलब सौ यानी दो जीरो, तो इस ग्यारह के नीचे दो जीरो। बारह इकाई और बराबर है, बराबर है किसके? तो बारह इकाई, तो बारह इकाई का मतलब वही अंक संख्या लिख दी जाएगी, दो एक एक दो एक और एक, यानी one one two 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 रहेगा, ये ऑप्शन रहेगा। ऑप्शन गलत में मिसप्रिंट हो गया था, वन वन टू टू यही आएगा, one one two two. Next प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, चार अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या, चार अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या और तीन अंकों वाली सबसे छोटी संख्या और तीन अंकों वाली सबसे छोटी संख्या का योगफल है, योगफल है कितना योगफल है? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है आपका, ऑप्शन नंबर फर्स्ट है आपका one zero zero nine nine और ऑप्शन नंबर थर्ड सेकंड है आपका nine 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 nine. Next है आपका third option ten nine nine nine. Option number fourth है आपका two seven zero zero nine. फटाफट लगाइएगा। चार अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या और तीन अंकों वाली सबसे छोटी संख्या, इस प्रकार के प्रश्न ही ctet में अधिकांश पूछे जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या तो सभी को पता होगी नाइन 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 और तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या का योगफल। तो तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या का अर्थ ये मत बिल्कुल भी मत लें, एक हज़ार बिल्कुल भी नहीं लिया जाएगा। बस यहीं पर जो गलती होगी, ctet में जो प्रश्न होते हैं वह बहुत आसान होते हैं, लेकिन कहीं पे शब्द पर विशेष ये ध्यान नहीं दिया आपने तो वहीं पे मिस्टेक होती है। अब यहाँ पे कुछ लोग एक हज़ार कर देंगे, जबकि एक हज़ार नहीं होगा, ये वन टू थ्री फोर चार अंकों वाली संख्या हो गई, तो तीन अंकों वाली संख्या होगी हंड्रेड। यहाँ पर केवल गलती होती है, तो हंड्रेड होगी, वन टू थ्री तीन अंक हैं, तीन अंकों वाली संख्या है, इसका योगफल तो हंड्रेड को ऐड कर दीजिएगा, नाइन नाइन नौ एक दस और नौ एक दस, यानी हंड्रेड और निन्यानवे आ जाएगा, यानी option number first is the right answer. यही मिस्टेक होती है मित्रों छोटे छोटे से, जो आते हुए प्रश्न भी गलती हो जाती है और बाद में जब आप चेक करते हैं उसका आंसर तो कहते हैं अरे ये तो छोटी सी गलती थी, और वह छोटी सी गलती ही आपको बहुत बड़ा खामियाजा भुगतने को तैयार कर देती है। नेक्स्ट प्रश्न है, पानी की एक टंकी, पानी की एक टंकी ग्यारह मीटर ग्यारह मीटर लंबी, दस मीटर चौड़ी और नौ मीटर ऊंची है। इसमें छः मीटर ऊंचाई तक पानी भरा है भरा है। टंकी का कितना भाग खाली है? तो टंकी का कितना भाग खाली है? बहुत इजी प्रश्न है, परंतु इन पे छोटी सी गलती आपको पूरा आपका रिजल्ट खराब करके चली जाती है। लगाएं फटाफट। ऑप्शन नंबर ए है एक बटे दो, सेकंड एक बटे तीन, थर्ड है आपका एक बटे छः, थर्ड और फोर्थ है एक बटे चार। फटाफट लगाइए। तो आइए प्रश्न पर चलते हैं। पानी की एक टंकी है, इसमें ग्यारह मीटर लंबी है, दस मीटर चौड़ी है और नौ मीटर ऊंची टंकी है। इसमें छः मीटर ऊंचाई तक पानी भरा है। टंकी का कितना भाग खाली है? तो कितना खाली है और कितने में खाली है तो भाग निकल आएगा। तो खाली भाग निकालने के लिए आप क्या करेंगे, खाली भाग पता करने के लिए आप कितना खाली है, कितना खाली बटे कितने में खाली, कि, कितने में यानी कुल कह सकते हैं, या कितने में, कितने में यानी इनका आयतन लिखना है, कितना खाली आयतन और कितने में खाली आयतन, ये आयतन दोनों के लिखने हैं, आपका आंसर ज्ञात हो जाएगा। तो पहले टंकी का कुल निकाल लीजिएगा, यानी टंकी में कुल आयतन अगर बात की जाए कुल कितना निकल के आएगा, तो आपको पता है लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई से आपका टंकी का आयतन निकल आएगा। तो लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, तो लंबाई है आपकी ग्यारह गुणे चौड़ाई है दस गुणे ऊंचाई है नौ। अब खाली कितना खाली है उसका आयतन निकालना है, तो आपको पता है नौ मीटर नौ मीटर टोटल ऊंची टंकी है, छः मीटर ऊंचाई तक पानी भरा है, तो छः मीटर ऊंचाई तक पानी भरा है। अब उसके बाद में खाली कितनी होगी, तो छः मीटर तक पानी भरा है, टोटल ऊंचाई है नौ मीटर, टोटल जो ऊंचाई है वह आपकी कितनी है, तो वह नौ मीटर है, ठीक है। और लंबाई चौड़ाई तो सेम ही रहेगी, ऊंचाई है नौ मीटर टोटल, नौ में छः भाग पानी भरा है, छः मीटर तक ऊंचाई तक भरा है, यहाँ तक पानी भरा है, तो खाली कितना है ये पार्ट, यानी छः, नौ से छः डिवाइड माइनस कर देंगे तो कितना तीन, तीन मीटर ऊंचाई का खाली है। तो आपका खाली वाला निकालेंगे, तो खाली वाला निकालने के लिए भी क्या करेंगे, लंबाई गुणा चौड़ाई और गुणा खाली कितना, तो नौ माइनस छः बराबर तीन मीटर, ये खाली ऊंचाई निकल आई तो तीन, ये से कट जाएगा, दस से दस, तीन एकम तीन, तीन तरह का नौ, आपका आ जाएगा एक बटे तीन भाग क्या है, तो खाली है। यही आंसर हो जाएगा, option number second is the right answer. Next प्रश्न है मित्रों, फटाफट सभी लोग शेयर कर दिया करें, लाइक कर दिया करें और सूचना विशेष तौर पर ध्यान रखें। लाइव क्लास ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़ें और सभी लोगों को शेयर करें। सभी के पास नोटिफिकेशन लगभग पहुंच गया होगा, जो छूटे हुए होंगे उनके पास जल्द से जल्द पहुंच जाएगा। नेक्स्ट है, सौरभ ने सोमवार को सोमवार को साढ़े चार घंटे, मंगलवार को मंगलवार को एक सौ नब्बे मिनट एक सौ नब्बे मिनट, बुधवार को बुधवार को पाँच बज के ट्वेंटी ए एम से से नौ बजकर दस ए एम तक और शुक्रवार को और शुक्रवार को दो सौ दस मिनट काम किया काम किया उसे प्रति घंटे के बयालीस रुपये मिलते हैं, प्रति घंटे के बयालीस रुपये मिलते हैं। तो सोमवार से शुक्रवार के मध्य कुल कितना धन कमाया? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट है आपका six three seven, option number second है पाँच सौ सत्रह है, ऑप्शन नंबर थर्ड है आपका छः पाँच सौ साठ, ऑप्शन नंबर फोर्थ है आपका आठ सौ नब्बे। ऑप्शन दिए गए, फटाफट लगाइए। तो आइए अपने प्रश्न पे चलते हैं। सौरभ ने सोमवार को इतने घंटे काम किया, मंगलवार को एक सौ नब्बे मिनट काम किया, बुधवार को इतने से इतने ए एम तक काम किया और शुक्रवार को यहाँ पे मित्रों दो सौ बीस है, दो सौ बीस मिनट काम किया, उसे प्रति घंटे बयालीस रुपये मिलते हैं। तो सोमवार से शुक्रवार के मध्य में उसने कुल कितना धन कमाया? अर्थात सोमवार को उसने इतने घंटे काम किया, मंगलवार को इतने मिनट या घंटे काम किया और बुधवार को इतने दिन इतना समय काम किया और शुक्रवार को इतना समय काम किया। वह बृहस्पति को नहीं गया था, जब जब जाएगा नहीं तो उस दिन का कोई काम नहीं तो पैसा नहीं, और बयालीस रुपये प्रति घंटे के हिसाब से उसको पैसा दिया जाता है। तो कितना पैसा प्राप्त होगा उसको देखते हैं, सभी लोग निकालिएगा। तो देखते हैं सोमवार को पहले निकालते हैं, सोमवार को उसने कितना कमाया। तो एक घंटे में बयालीस रुपये मिलता है और इस इतने घंटे काम किया तो जितने घंटे काम किया और गुणे कितने कितने रुपए मिलते हैं उसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। तो सोमवार को निकालना है तो कितने घंटे, तो चार दूनी आठ एक नौ, नौ बटे दो घंटे उसने काम किया और एक घंटे में बयालीस रुपये मिलते हैं तो बयालीस का इसमें गुणा कर देंगे तो बयालीस इक्कीस बयालीस आ जाएगा, नौ एकम नौ, नौ तीन अठारह, एक सौ नवासी रुपये उसने सोमवार को कमाया।
मंगलवार को उसने कितना कमाया, तो मंगल के लिए निकालते हैं। तो मंगलवार निकालने के लिए एक सौ नब्बे मिनट है, मिनट को घंटे में बदलेंगे तो साठ का गुणा सॉरी डिवाइड करेंगे, इंटू बयालीस का मल्टीप्लाई कर देंगे, छः से जीरो से जीरो कट जाएगा, छः कम छः, छः सत्ते बयालीस, सात नौ तिरसठ के तीन लगा छः, छः सात छः तेरह, एक सौ तैंतीस रुपये उसने कमाया किस दिन, तो मंगलवार वाले दिन उसने एक सौ तैंतीस रुपये कमाया। अब बुधवार वाले दिन का समय निकालते हैं, कितना समय है, कितना काम किया। तो उसने इतने बजे वह गया था, इतने बजे तक काम किया, यानी नौ बज के बीस सॉरी पाँच बजकर बीस ए एम यानी मॉर्निंग में गया था, नौ बज के दस ए एम मॉर्निंग में ही उसने यानी सुबह टाइम उसने काम किया है। तो कितना समय काम किया, तो ये आप टी टू मानिए, ये टी टू है, ये आपका टी वन है। तो टी टू से टी वन माइनस करेंगे तो समय निकल आएगा। तो नौ बजकर दस मिनट से पाँच बजकर बीस मिनट को माइनस करेंगे, दस से बीस माइनस नहीं होगा, एक कैरी लिया जाएगा, पूरा घंटा आएगा, घंटा आएगा यानी यहाँ पे लिखा जाएगा मिनट में, तो घंटे को एक घंटे में साठ मिनट, तो साठ यहाँ लिखेंगे, दस पहले से है तो साठ दस सत्तर, टोटल सत्तर मिनट, सत्तर मिनट से बीस माइनस कर देंगे तो आपका आ जाएगा पचास मिनट। और इधर आपका एक घंटा कैरी चला गया था तो बचा आठ, आठ से पाँच जाएगा तो तीन, तीन घंटे पचास मिनट उसने काम किया है। तो तीन घंटे पचास मिनट है, तो टोटल मिनट में बदल लो पहले चाहे, या घंटे में बदल लो, कुछ भी कैसे भी कर सकते हो। इसको मिनट में बदलेंगे तो छः त्रिक अठारह, तो छः त्रिक अठारह एक सौ अस्सी और प्लस पचास, तो टोटल मिनट आ जाएंगे आठ पाँच तेरह तीन, दो सौ तीस, दो सौ तीस मिनट है। दो सौ तीस मिनट को घंटे में बदलेंगे, साठ का डिवाइड करेंगे इंटू बयालीस का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो जीरो से जीरो कट जाएगा, छः कम छः, छः सत्ते बयालीस, सात त्रिक इक्कीस के एक दो और सात दूनी चौदह पंद्रह सोलह, एक सौ इकसठ। उसने जो आपका बुधवार का कमाया तो वह कितना कमाया, तो एक सौ इकसठ रुपये उसने कमाया। अब उसके बाद में शुक्रवार को उसने दो सौ बीस मिनट काम किया, तो शुक्रवार का समय रुपए निकालते हैं, तो शुक्रवार का समय है उसके पास दो सौ बीस मिनट को घंटे में बदलेंगे, साठ का डिवाइड करेंगे और इंटू बयालीस का मल्टीप्लाई कर देंगे, जीरो जीरो कट जाएगा, छः कम छः, छः सत्ते बयालीस, सात दूनी चौदह के चार और एक, सात दूनी चौदह एक पंद्रह, एक सौ चौवन रुपये उसने कमाया किस दिन, शुक्रवार को। बृहस्पति को तो वह खाली रहा था। तो आपका सोमवार को इतना कमाया, मंगलवार को इतना कमाया, बुधवार को इतना कमाया और शुक्रवार को इतना कमाया। टोटल जोड़ देंगे एक में तो नौ दस दो बारह तेरह, तेरह और चार सत्रह के सात, सत्रह के सात और एक बचेगा पाँच, छः पाँच ग्यारह, आपका एक बचेगा पाँच तो छः, छः पाँच ग्यारह, बारह तेरह चौदह, चौदह और छः बीस और चौदह छः बीस, दो बाईस और एक तेईस के तीन, तेईस के तीन आपका दो लगेगा, वन टू थ्री फोर और फोर और प्लस दो यानी सिक्स, यानी थ्री सिक्स थ्री सेवन, यही आपका आंसर है। Option number first is the right answer. Vivek ji right answer, Neha ji right answer. इस प्रकार मित्र वो जितने भी प्रैक्टिस सेट चल रहे हैं उन सभी पे लगातार आप प्रैक्टिस करते रहिएगा, आपके बेहतर नंबर स्कोर होंगे। और मित्रों सूचना को विशेष ध्यान रखें, सभी के पास लगभग नोटिफिकेशन पहुंच चुका होगा, जिसके पास नहीं पहुंचा होगा उन सभी के पास आप शेयर कर दीजिएगा और प्लस नोटिफिकेशन मैं भी डाल दूंगा तो पहुंच जाएगा सभी के पास। संडे को इक्कीस जून दो हज़ार बीस अर्थात संडे को सुबह ग्यारह बजे लाइव अवश्य आएँ, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में सभी लोग जुड़ें, क्योंकि वहाँ पर आपकी बहुत सारी समस्याओं के हल प्राप्त होने वाले हैं। बहुत सी समस्याओं का छुटकारा होगा, क्योंकि जो समस्याएं अधिकांश अधिकांश छात्रों के अंतर्गत बनी रहती हैं कि पढ़ाई कैसे करें, कहाँ से करें, कितनी करें, उन सभी बातों पर विशेष चर्चा होगी। तो आप उस लाइव क्लास में अवश्य जुड़ें और सभी को शेयर करें, लाइक करें और जितने भी हमारे नए बंधु हैं वह channel studywith arunsingh को सब्सक्राइब अवश्य करें। बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलें, क्योंकि आपको जितने भी सूचनाएं हैं व वीडियो हैं उन सभी की सूचना आप आपको तभी प्राप्त हो पाएगी जब आप सब्सक्राइब किए होंगे और बेल आइकन पुश किए होंगे। इसलिए आप सभी से उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं।